Hello friends, Koncept class की नई वीडियो में फिर से आपका स्वागत है। आज हम लोग पढ़ेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट जिसका नाम है linear equation in one variable. ये एक ऐसा टॉपिक है जो कि हमेशा छठी सातवीं क्लास से शुरू होके नौवीं दसवीं ग्यारहवीं बारहवीं जब तक आप मैथ पढ़ते जब तक आपकी लाइफ में मैथ रहती है तब तक ये टॉपिक आता रहता है ना। तो इसको हम अच्छे से करते हैं और इसको समझते हैं सॉल्व कैसे करेंगे और इसमें क्या क्या चीज़ें होती हैं, और इसको इस तरीके से हम लोग समझ लेंगे कि आज के बाद से कभी इसमें कोई आपको दिक्कत ना आए। सारी वीडियो में मेरा मोटो यही रहता है कि आपको मैं इस तरीके से समझा दूं कि आपको कभी कोई प्रॉब्लम ना आए कि ये टॉपिक में क्या था, ये टॉपिक में क्या था। हाँ, बस एक बार आपको वीडियो देखनी है, एक बार अगर हो सके तो उसको रिवाइज करना है और अपने कॉन्सेप्ट को क्लियर रखना है। चलिए इसको भी शुरू करते हैं। तो linear equation in one variable का मतलब हमारा ये होता है कि एक variable में हमको एक इक्वेशन बनानी होती है और उसको सॉल्व करना होता है। अब यहाँ पे सबसे पहले समझते हैं कि variable क्या होते हैं और constant क्या होते हैं। Variable को हम लोग बोलते हैं हिंदी में चर और constant को बोलते हैं हम लोग अचर। इसका मतलब हमारा ये है कि variable माने ऐसा कोई भी टर्म जिसकी वैल्यू फिक्स ना हो ना, जो चेंज होता रहे, वेरी करता रहे, उसको हम लोग बोलते हैं चर। जैसे x, अब आप x की जगह पे वन टू थ्री फोर आप कुछ भी लिख सकते हैं वहाँ पे ना। तो x की वैल्यू यहाँ पे फिक्स नहीं है। अगर a की बात करते हैं, b की बात, y की बात, z की बात, किसी भी अल्फ़ाबेट ले लेते हैं, किसी की वैल्यू फिक्स नहीं होती है, तो इसको हम लोग variable कहते हैं। अचर में वही इसका उल्टा होता है, जैसे एक है, अब एक की वैल्यू हमेशा एक फिक्स रहती है, पाँच है तो पाँच की वैल्यू हमेशा वैल्यू फिक्स रहती है। तो इस तरीके से ये हमारा constant होता है। तो ये होता है हमारा constant, ये होता है हमारा variable. Variable मतलब क्या, जिनकी वैल्यू फिक्स ना हो। Constant माने क्या, जिनकी वैल्यू फिक्स रहे। तो यहाँ लिख देता हूँ मैं, यहाँ पे जो वैल्यू होती है वो आपकी फिक्स होती है, यहाँ पे आपकी जो वैल्यू होती है वो फिक्स नहीं होती है, ठीक है। अब इन दोनों constant और variable को जब मिला दिया जाता है तो एक टर्म बनता है ना। तो constant और variable को मिला दिया जाता है तो यहाँ पे टर्म बनता है जिसको हम लोग बोलते हैं क्या, पद, ठीक है। पद का माने क्या होता है, जैसे लिखा हुआ है two x five y seven z x, इस तरीके से ये वर्ड लिखे हुए हैं आपके constant और variable को मिला के, इन्हीं को हम लोग क्या बोलते हैं, टर्म बोलते हैं, पद बोलते हैं। तो ये तीन चीज़ें थी जिनको हमको समझना जरूरी था linear equation in one variable को समझने से पहले, ठीक है। तो मैं इसको रफ कर देता हूँ, उसके बाद अपने मेन कॉन्सेप्ट पे आते हैं।
तो हम लोगों को one variable linear equation है। linear equation का माना यही होगा, एक variable होगा और पावर जो होगी आपकी, जो इक्वेशन होगी उसकी पावर हमेशा एक रहेगी, ठीक है। क्वाड्रेटिक इक्वेशन भी होती है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन का मतलब होता है उसकी पावर दो होती है, तो linear equation पावर एक रहेगी। सिंपल सा एक स्टेटमेंट रहेगा जिसको हमको सॉल्व करना होगा, एक बार में आप लोग समझ जाएंगे। तो जैसे लिखा हुआ है, अब मैं अगर linear equation in one variable का एक एग्जाम्पल लेता हूँ तो इसका जो स्टैंडर्ड फॉर्म होता है उसको हिंदी में मानक रूप बोलते हैं। मानक रूप जो होता है आपका वो होता है ए एक्स is equal to कोई variable यहाँ पे होता है, A X is equal to C, ठीक है, या बी भी लिख सकते हैं, कोई वैल्यू होती है, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है फाइव एक्स बराबर में फोर, ठीक है, तो ए की वैल्यू यहाँ फाइव, सी की वैल्यू फोर, और इस तरीके से हमको सॉल्व करना होता है। तो जैसे एक्स की वैल्यू यहाँ पे निकालेंगे तो यहाँ हो जाएगा फोर बाई फाइव। ये कैसे होता है मैं भी आपको समझाता हूँ। सबसे पहले आपको एक और चीज़ समझिएगा कि यहाँ पे आपका इक्वल टू का साइन है, अगर ये plus है, अगर ये साइन के उस तरफ जाता है, अपनी प्लेस को बदलता है तो ये minus का हो जाएगा। अगर ये minus का है तो उधर जाएगा तो आपका plus का हो जाएगा, और अगर मल्टीप्लाई का है तो उधर जाएगा तो डिवाइड का हो जाएगा, और अगर डिवाइड होगा तो उधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा। और यही रूल इधर भी अप्लाई करता है, अगर ये इधर से इधर आते हैं तो। ये हमारा लेफ्ट हैंड साइड है, ये आपका राइट हैंड साइड है। ये हो गया मेन बात। इसके बाद से आपको एक और चीज़ को ख्याल रखना है कि जितने भी आपके variable होंगे उनको आपको कोशिश करनी है कि वो आपके लेफ्ट हैंड साइड में रहें, और जितने भी आपके constant होंगे उनको आपको राइट हैंड साइड में लिखना है। और नहीं अगर ऐसा होता है तो उनको आपको transfer करना है उस तरफ कि आपका इस रूल के हिसाब से इक्वेशन transfer हो जाए, variable सारे के सारे आपके लेफ्ट हैंड साइड में आ जाएँ और constant आपके सारे राइट हैंड साइड में चले जाएँ। अब एक एग्जाम्पल लेते हैं और क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। जो मेन कॉन्सेप्ट था कि plus का क्या होगा, minus का क्या होगा, स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होगा, ये सब मैंने आपको समझा दिया है। अब एग्जाम्पल से समझते हैं और अच्छे से। तो जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है two x plus five equal to fifteen, simple सा लिखा हुआ है, इसको हमको सॉल्व करना है। तो मैंने आपको भी बताया था कि जितने भी constant होंगे उनको आपको राइट साइड में लेके जाना है। तो यहाँ भी constant है और ये constant, तो एक एक करके लेके जाएंगे। तो यहाँ पे टू एक्स को ऐसे छोड़ देंगे, इक्वल टू का साइन लगाएंगे। ये आपका देख रहे हैं यहाँ पे plus का साइन है, तो plus का साइन है तो उधर जाएगा आपका। तो मैं आपको बताया था कि जो plus होगा वो इक्वल टू के उधर जाके minus का हो जाएगा। तो ये कुछ इस तरीके से हो जाएगा फिफ्टीन minus फाइव, तो टू एक्स इक्वल टू टेन।
minus कर दिया। अब ये इधर देखेंगे हम लोग मल्टीप्लाई में है, अगर दो वैल्यू को लिखी हुई है उनके बीच में कोई सिंबल नहीं होता है, अगर ऐसे लिखा हुआ है टू एक्स, इसका मतलब है टू मल्टीप्लाई एक्स, तो यहाँ पे ये टू है मल्टीप्लाई में है, इधर जाएगा तो आपका डिवाइड में हो जाएगा, तो x is equal to ten, divide में हमको होता है तो ऐसे लिखते हैं टेन बाई टू, तो काटेंगे इसको तो टू के टेबल में टेन आता है आपका पाँच बार में। तो इस तरीके से एक्स की वैल्यू आ गई फाइव। तो एक और एग्जाम्पल समझते हैं, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है, एक आप थोड़ा टफ एग्जाम्पल लेते हैं ट्वेंटी। अब यहाँ पे आप लोग देख रहे हो कि ब्रैकेट लगा हुआ है, तो इस ब्रैकेट के क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं। तो जब ब्रैकेट बना होता है तो सबसे पहले इस टू से इस एक्स को मल्टीप्लाई करेंगे और इसी टू से इस फोर को ही मल्टीप्लाई करेंगे। तो टू को एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा टू एक्स, टू को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा एट इक्वल टू ट्वेंटी। बस उसको वैसे नॉर्मल जैसे मैंने बताया आपको सॉल्व कर देना है। तो two x equal to twenty minus eight, ये plus का उधर जाएगा तो minus का हो जाएगा, तो two x forty, sorry fourteen नहीं होगा, twelve, x equal to twelve by two, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी आपकी सिक्स। ये था क्वेश्चन। इसी तरीके से एक और समझते हैं, जैसे यहाँ लिखा हुआ है two x minus four equal to four plus x, ऐसा क्वेश्चन है, थोड़ा धीरे धीरे लेवल बढ़ रहा है। टू को एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू एक्स, टू को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो एट। अब देखिए यहाँ पे ये टू है, ये plus का है और ये यहाँ पे minus का है, तो अगर हम plus की कोई वैल्यू को minus की किसी वैल्यू से मल्टीप्लाई करते हैं तो आंसर हमारा minus में आता है हमेशा। जैसे लिखा हुआ है यहाँ पे minus टू मल्टीप्लाई फोर, तो इसका आंसर आएगा minus एट। तो यहाँ पे भी plus का ये minus का है, तो ये आंसर होगा हमारा minus का eight equal to four plus x. अब ये एक्स इधर variable है, तो हमें पढ़ रखा है कि variable को हमको लेफ्ट साइड में लाना है और constant को हमको राइट साइड में लेके जाना है, तो वही करेंगे, एक्सचेंज करेंगे चीज़ों को। तो यहाँ पे देख रहे हैं हम लोग एक्स plus का है, तो इधर आएगा तो minus का हो जाएगा, तो two x minus x equal to four, ये minus का उधर जाएगा तो plus का हो जाएगा, plus एट। यहाँ minus करेंगे तो टू एक्स में से एक्स जाएगा तो आएगा आपका एक्स इक्वल टू ट्वेल्व। तो ये आ जाएगा क्वेश्चन आपका सॉल्व। तो इसी तरीके से basic basic क्वेश्चन रहते हैं जिनको हम लोगों को सॉल्व करना होता है। और बताता हूँ, कई सारे क्वेश्चन करवा दूंगा इसी वीडियो में आपको प्रैक्टिस, ताकि सारे का सारा जो कॉन्सेप्ट है आपका plus का minus कैसे होगा, minus का plus कैसे होगा, जो कोई कन्फ्यूजन बनी रहती है सारी की सारी आपकी क्लियर हो जाए। अब थोड़ा बड़ा क्वेश्चन समझते हैं, जैसे लिखा हुआ four x minus four by two equal to one upon में फोर। थोड़ा बड़ा क्वेश्चन सा हो गया ये, तो इसको समझते हैं कैसे होगा। इसमें कुछ नहीं करना है, आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है। जैसे कि मैं आपको बताता हूँ, अगर ऐसे लिखा हुआ है फोर अपॉन में टू plus एक्स अपॉन में टू इक्वल टू वन, अब यहाँ पे अपॉन में दो वैल्यू दिख रही हैं अलग अलग हैं, लेकिन यहाँ पे आपके अपॉन में पूरे के पूरे जितना ही बड़ा अपॉन का नंबर होगा कोई, ठीक है, तो आपको जो डिनोमिनेटर में सिर्फ टू है और इस तरफ भी सिंगल वैल्यू है, मतलब एक और एक वैल्यू है, तब हम लोगों को क्या करना होता है, सिंपल बस क्रॉस मल्टीप्लाई करना होता है। लेकिन अगर ऐसा क्वेश्चन कुछ बनता है, अगर यहाँ पे मैं ऐसा लिख देता हूँ वन अपॉन में फोर प्लस वन अपॉन में सिक्स, तो हम यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई नहीं कर सकते क्योंकि डिनोमिनेटर में यहाँ पे एक से ज़्यादा वैल्यूज़ है, ठीक है। तो यहाँ पे क्योंकि एक ही वैल्यू है तो इसलिए हम इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो टू को पहले वन से मल्टीप्लाई करेंगे और फोर को इससे मल्टीप्लाई करेंगे, तो पहले इसको सॉल्व कर लेते हैं। Four x minus sixteen by two equal to one upon में फोर। अब इसको सॉल्व करते हैं क्रॉस मल्टीप्लाई करके, तो ये फोर से फोर एक्स minus सिक्सटीन को मल्टीप्लाई करना है और टू को वन से करेंगे तो टू ही आ जाएगा। फोर को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्सटीन एक्स और सिक्सटीन फोर जा सिक्सटी फोर इक्वल टू टू, तो सिक्सटीन एक्स बराबर में टू प्लस सिक्सटी फोर, तो सिक्सटीन एक्स इक्वल टू इसको जोड़ेंगे तो हो जाएगा हमारा सिक्सटी सिक्स, तो एक्स की वैल्यू हो जाएगी सिक्सटी सिक्स बाई सिक्सटीन। अब इसको आपको काटना है, छोटा करना है, तो ये हो जाएगा आपका थर्टी थ्री बाई एट। ये क्वेश्चन हमारा सॉल्व हो जाएगा इस तरीके से। इसमें मैं एक और तरीका आपको बताता हूँ जल्दी कैसे सॉल्व कर सकते हैं। अब आप लोग देख रहे हो यहाँ पे कि यहाँ पे डिनोमिनेटर में एक ही वैल्यू है, यहाँ पे भी डिनोमिनेटर में एक ही वैल्यू है, तो अगर इक्वल टू का साइन है तो डिनोमिनेटर से डिनोमिनेटर कट जाता है, कैंसिल आउट हो जाता है। तो अगर हम इसको ऐसे लिख देता हूँ मैं दोबारा यहाँ पे, दूसरा तरीका ये four x minus bracket four two equal to one upon में फोर। अब इस टू से ये फोर कट जाएगा, इसी कट जाएगा, दो आ जाएगा। अब हमको इससे टू से इस फोर को मल्टीप्लाई करना है, तो eight x minus four equal to one, अभी तो कट चुका है, इससे इसको मल्टीप्लाई कर दिया गया, तो eight x minus thirty two equal to one, तो eight x equal to thirty one minus का ये पूरा का पूरा उधर जाएगा तो प्लस का थर्टी टू हो जाएगा, तो eight x equal to thirty three, तो x equal to thirty three by eight. देखिए वही आंसर आ चुका है यहाँ पे। कैलकुलेशन यहाँ बड़ी थी, यहाँ पे हमने पहले ही छोटा कर दिया था इसलिए कैलकुलेशन थोड़ी सी छोटी हुई। और यहाँ पे आप कई सारे स्टेप काट भी सकते हो, जैसे अगर मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, जैसे कि यहाँ पे minus का फिर जाके आप प्लस लिखे, आप ऐसे भी लिख सकते हो eight x equal to thirty three direct लिख सकते हो, और x equal to thirty three by eight direct एक दो स्टेप काटा जा सकता है। अभी मैं आपको समझा रहा हूँ तो इसलिए पूरे पूरे स्टेप लिख रहा हूँ। एक और एग्जाम्पल समझते हैं, बहुत सारे एग्जाम्पल करेंगे ताकि समझ में आ जाए हम लोगों को। अब ये थोड़ा बड़ा एग्जाम्पल लूँगा ताकि और डाउट आपके जो होंगे वो भी क्लियर हो जाएंगे। तो यहाँ लिखा हुआ है two x plus four upon में two equal to four by six plus एक्स बाई टू। ये ज़्यादा थोड़ा बड़ा क्वेश्चन है। अब क्योंकि यहाँ पे देख रहे हो आप लोग कि अपॉन में कुछ दिख, मतलब अपॉन में करके फ्रैक्शन में क्वेश्चन को सॉल्व किया जा रहा है, तो हम इसको पहले एलसीएम लेके सॉल्व करेंगे और नीचे की डिजिट को एक सिंगल बनाएंगे। तो इसको तो हम लोग लेफ्ट हैंड साइड को ऐसे लिख देंगे two x plus four by two equal to, यहाँ पे छः और दो का एलसीएम लेंगे। छः और दो का अगर हम एलसीएम लेते हैं तो आपका आएगा कितना, छः। अब छः के टेबल में छः कितनी बार में आता है, सिक्स के टेबल में सिक्स कितनी बार में आता है, तो एक बार में आता है। तो फोर को वन से मल्टीप्लाई करेंगे, प्लस दो के टेबल में छः आपका कितनी बार में आता है, तीन बार में आता है। थ्री को एक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे। आप सॉल्व करने की कोशिश करेंगे तो टू को एक्स से करेंगे तो टू एक्स, टू को फोर से करेंगे तो eight by two equal to four को वन से करेंगे तो फोर, ये हो जाएगा आपका थ्री एक्स बाई सिक्स। अब मैंने आपको बताया था कि डिनोमिनेटर जब एक एक वैल्यू हो जाएंगी दोनों साइड तो डिनोमिनेटर से डिनोमिनेटर कैंसिल आउट हो जाएगा, तो टू से सिक्स कट जाएगा, ये आ जाएगा आपका थ्री। अब ये थ्री इधर वन है, तो अब क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री को टू यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे तो ऐसा हो जाएगा कुछ, थ्री को टू एक्स से करेंगे तो हो जाएगा आपका सिक्स एक्स, थ्री को एट से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका हो जाएगा ट्वेंटी फोर, यहाँ पे वन से करेंगे तो सेम आ जाएगा। अब ये आपका variable में कोई टर्म है तो इसलिए आप इसको क्या करोगे, लेफ्ट साइड में लेके जाओगे। तो six x minus three x equal to four minus twenty four, तो ये हो जाएगा आपका थ्री एक्स इक्वल टू, इसको minus करेंगे तो आएगा ट्वेंटी। अब ये plus है, ये minus है, plus minus minus होता है, साइन हम उसका लगाते हैं जो बड़ा होता है। जैसे अगर मैं आपको यहाँ बताऊँ तो लिखा हुआ है minus ट्वेंटी plus सिक्स, अब ये भी plus minus है, minus plus है, तो plus minus minus होता है, तो इसको minus करेंगे तो बीस में से छः जाएगा तो आपका बचेगा चौदह। अब यहाँ पे डाउट होता है कि साइन कौन सा लगाएं, तब जब साइन लगाना होता है तो बड़ा वैल्यू को देखते हैं, बड़ी वैल्यू कौन सी है, यहाँ बड़ी वैल्यू minus की है तो आंसर हो जाएगा आपका minus फोर्टीन। एक और समझता हूँ मैं, सॉरी समझाता हूँ, ये लिखा हुआ है फोर्टी minus ट्वेंटी, तो ये सिंपल सा ही है, plus minus minus होगा, साइन किसका होगा जो बड़ा होगा, तो ये आ जाएगा ट्वेंटी, क्यों, क्योंकि यहाँ plus का साइन बड़ा है। एक और समझते हैं, जैसे लिखा हुआ है sixteen minus twenty, plus minus minus होगा, बीस में से सोलह घटा देंगे तो चार आ जाएगा, minus की वैल्यू बड़ी है तो इसलिए minus का साइन आ जाएगा। तो ये था कुछ जो कभी-कभी डाउट आ जाता है, तो आपको ये याद रखना है, plus minus हमेशा minus होगा, साइन उसका होगा जो वैल्यू बड़ी होगी। तो यहाँ पे आपका minus की वैल्यू बड़ी है तो यहाँ minus का आ जाएगा ट्वेंटी, इसको एक्स की वजह सॉल्व करेंगे तो minus ट्वेंटी बाई थ्री। तो इस तरीके से पूरा का पूरा क्वेश्चन था। ये शायद कट रहा होगा, मैं इसको थोड़ा अलग करके लिख देता हूँ।
तो थ्री एक्स minus ट्वेंटी है तो ये कुछ इस तरीके से three x minus twenty equal to minus twenty, तो x equal to minus twenty by three, तो ये आपके एक्स की वैल्यू आ जाएगी इस वाले क्वेश्चन के लिए। ठीक है, अब मैं आप लोगों को कुछ क्वेश्चन दे देता हूँ होमवर्क के लिए, जिनको आप प्रैक्टिस करिएगा और उनके आंसर को वीडियो के साथ नीचे कमेंट करिएगा, ताकि जो भी आपका डाउट था यहाँ पे क्वेश्चन थे आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी, तो आपको जो भी चीज़ें हैं वो ज़्यादा समय के लिए याद रहेंगी। तो मैं कुछ क्वेश्चन लिख देता हूँ जिनको आप इजी टू मॉडरेट रहेंगे, जिनको आप करिएगा और आंसर करिएगा। तो यहाँ पे पहला, दूसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन, चौथा क्वेश्चन, ये थोड़ा बढ़ा देता हूँ। तो इन क्वेश्चनों को आप सॉल्व करिएगा और कमेंट सेक्शन में कमेंट करके सबके आंसर लिखिएगा कि एक पहले का आंसर क्या आया, दूसरे का आंसर क्या आया, तीसरे का क्या आया, ताकि आप लोगों को प्रैक्टिस हो जाएगा। अगर आप लोगों को सारा पूरा समझ में आ गया होगा तो बहुत अच्छी बात है, और अगर समझ नहीं आया होगा तो मुझे बताइएगा, कमेंट करिएगा, ताकि मैं और एग्जाम्पल साथ आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में और अच्छे समझा सकूँ। और ज़्यादा एग्जाम्पल से प्रैक्टिस करेंगे तो आप लोगों को और अच्छे से आ जाएगा। तो ये पूरी वीडियो थी, उम्मीद करता हूँ आप लोगों को सब समझ में आ गया होगा। तो वीडियो को पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। ऐसी बहुत अच्छी अच्छी वीडियो आप लोगों को लगातार मिलती रहेंगी, ताकि आपके सारे डाउट क्लियर होते रहेंगे, जितने भी कॉन्सेप्ट होंगे एक ही बार में अच्छे से आपको आ जाएंगे। तो चलते हैं, पढ़ते रहिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। जय हिंद।